हाँ जी, तो कैसे हो आप लोग, मैं आपका नीलेश पिया बहुत बहुत स्वागत करता हूँ इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यूपी बोर्ड का जो सेंटर लिस्ट आया है आप लोग का बोर्ड परीक्षा का, उसमें अपना सेंटर कैसे देखे या दूसरे किसी भी लड़के का सेंटर कैसे देखे कि किसका सेंटर कहाँ गया है। आ, शाम को मैंने वीडियो बनाई थी आ, कि सेंटर लिस्ट कैसे डाउनलोड करें। फाइनली यूपी बोर्ड ने अपना बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए सेंटर लिस्ट जारी कर दी है। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा पूरा डिटेल में बताने वाला हूं कि आप अपना सेंटर लिस्ट कैसे देख सकोगे। और काफ़ी सारे लड़कों को सेंटर लिस्ट देखने में डाउट हो रहा था, कुछ लड़के देख पा रहे थे अच्छे से तो उसमें बता रहे थे कि भैया पार्ट वन पार्ट टू लिखा है, ये क्या समझ नहीं आ रहा है, आप अच्छे से बता दो। तो चलो इस वीडियो में मैं आपको एकदम अच्छे से सारी चीज़ें डिटेल में बताऊँगा। यूट्यूब की सबसे शानदार ये वीडियो होने वाली है, ठीक है। तो चलो आ, बिना टाइम वेस्टिंग के शुरू करता हूँ इस वीडियो को। और वीडियो के अंत में, जी हमें दोस्त, वीडियो के अंत में एक बहुत बड़ा मैं आपको सरप्राइज़ देने वाला हूँ, जिसकी मदद से आप अपने बोर्ड एग्जाम में आसानी से 80 से 90 परसेंट मार्क अचीव कर सकते हो। तो वीडियो को अंत तक देखना, पहले मैं आपको बता दूँ कि कैसे देखना है, उसके बाद वो सरप्राइज आपको बताऊँगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहले यहाँ पर ये आपको सबसे पहले पीडीएफ डाउनलोड कैसे करना है ये तो मैं आपको बता चुका हूँ, लेकिन चलो एक बार और अच्छे से मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। देखो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में गूगल ओपन कर लेना है, ठीक है। और गूगल ओपन कर कर यहाँ पे आपको आकर ये UPMSP जो लिखा है ना, UPMSP type कर कर सर्च कर देना है। UPMSP type कर कर सर्च करोगे तो सर्च करते ही आपको गूगल में फर्स्ट साइट दिखाई देगी। देखो ये UPMSP लिखा हुआ दिखाई दे रहा है ना, ठीक है, या ये डिस्ट्रिक्ट कोड दिखाई दे रहा है। डिस्ट्रिक्ट कोड पे आप क्लिक कर दोगे तो ये पूरा का पूरा आपके सामने ये सेंटर लिस्ट हर एक डिस्ट्रिक्ट का खुल जाएगा। आप जो भी, जैसे ये आगरा का है तो इसके सामने ये लिखा है फाइनल सेंटर लिस्ट, इस पर क्लिक करोगे तो डाउनलोड हो जाएगा। बाकी ऐसे भी आप कर सकते हो, जैसे यहाँ पे सीधे साइट पे भी जा, जा सकते हो, जैसे ये UPMSP site है, यूपी बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है। और देखो सबसे अच्छी बात, यहाँ UPMSP search करोगे तो यहाँ नीचे I think देखो ये मेरी ऐप भी है UPMSP study कर कर, इसे आप डाउनलोड कर लेना, आपकी स्टडी में काफ़ी हेल्प करेगी, ठीक है। इसी पे एक बड़ा सरप्राइज है अंत में मैं आपको बताऊँगा। तो देखो ये UPMSP यहाँ पे भी चल जाओगे, ये यूपी बोर्ड की ऑफिशियल साइट है, यहाँ से भी आप देख सकते हो अपना सेंटर लिस्ट। जैसे यहाँ पे नीचे आओगे, ठीक है, स्क्रॉल कर कर तो यहाँ पे देख सकते हो परीक्षा वर्ष 2024 से संबंधित हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट परीक्षा केंद्र, यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो वही आपकी पूरी की पूरी केंद्र सूची डाउनलोड हो जाएगी हर एक ज़िले की, ठीक है। देखो यहाँ पे एक मिनट, ये डाउनलोड हो रही है, पता नहीं ये नेट मेरा क्यों स्लो है भाई। आ, चलो मतलब वही आप ओके, देखो ये आ गई ना, ये पूरा का पूरा आ गया, ठीक है, आप देख सकते हो। तो ये आ गया, यहाँ से आप किसी भी ज़िले का आप डाउनलोड कर सकते हो। और उसके अलावा यहाँ देखो ये ऑफिशियल वेबसाइट से यहाँ पे ये आओगे ना तो यहाँ पे ये जो थ्री डॉट दिख रहा है ऊपर, थ्री डॉट नहीं थ्री लाइंस, तो इस पर आप क्लिक करोगे और महत्वपूर्ण लिंक पे क्लिक करोगे तो यहाँ से देखो पूरा पूरा आप मॉडल पेपर डाउनलोड कर सकते हो अपना, जो आपका परीक्षा सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस है, आप सब कुछ यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको शुरू शुरू में बता दी। अब चलो हम लोग अपना आ, कोई भी एक ज़िले का सेंटर लिस्ट डाउनलोड करते हैं और उसके माध्यम से देखते हैं कि सेंटर लिस्ट कैसे हम लोग देखेंगे। तो देखो एक्चुअली मेरे मैं मैं अपने ज़िले का डाउनलोड कर लेता हूँ। ये नीचे मैं आ जाता हूँ, अपना जो मेरा ज़िला है, देखो यहाँ पे कहाँ गया भाई, ओके ये है। देखो मैं बलिया, यूपी का जो सबसे पूर्वी ज़िला है बलिया, वहाँ से भी बिलोंग करता हूँ। तो यहाँ पे फाइनल सेंटर लिस्ट जो है, और देखो यहाँ पे मऊ है, इसके आगे खाली स्थान है, ये कुशीनगर है, इसके आगे ये खाली है, मतलब अभी इसका सेंटर लिस्ट अपलोड नहीं किया गया है, कुछ प्रॉब्लम होगी सेंटर लिस्ट को लेकर, फाइनल नहीं हुआ होगा। यहाँ पे एक दो दिनों में जिस जिस ज़िले का मतलब अपलोड नहीं हुआ है वो कर दिया जाएगा। बहुत कम ज़िले हैं जिनका अपलोड नहीं हुआ है। तो देखो यहाँ से ये बलिया के सामने ये फाइनल सेंटर लिस्ट है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो क्लिक करते ही पूरा का पूरा ये सेंटर लिस्ट डाउनलोड हो जाएगा। ये मैं डाउनलोड कर चुका हूँ, तो वही कह रहा है कि क्या फिर से डाउनलोड करना चाहते हो, तो हाँ डाउनलोड करना चाहता हूँ, तो डाउनलोड अगेन पे मैं क्लिक कर दिया। तो देखो ये सेंटर लिस्ट पूरी की पूरी डाउनलोड हो गई मेरी। अब देखो इसमें ये पूरी पूरी आप किसी भी ज़िले का डाउनलोड करोगे, ये बहुत आपको पेजेस इसमें देखने को मिलेंगे। तो आप कैसे, आपको अपने स्कूल का खोजना है भाई, इतने सारे पीडीएफ में आप कैसे खोजोगे, ठीक है। ये इतने सारे स्कूलों का नाम सब है, ये मतलब बहुत छोटा छोटा ये देख सकते हो, तो इसमें कैसे खोजोगे आप अपने ज़िले का। तो सिंपल सा इसका तरीका है। देखो यहाँ पे, यहाँ पे ऊपर देखो, ऊपर ये सर्च करने का ऑप्शन है, यहाँ पे है ना ये सर्च वाला, ये मतलब यहाँ पे, तो यहाँ पे आप क्लिक कर दोगे, यहाँ पे फाइंड लिख कर आ गया। अब यहाँ पे आप अपने स्कूल का नाम लिखोगे, ठीक है, अपने स्कूल का नाम या स्कूल का कोड भी लिख सकते हो। जैसे एक मैं स्कूल है मेरे इलाके में, उसका कोड है दस तीस, दस तीस नहीं भाई, दस तेरह, ठीक है, दस तेरह, ठीक है। और मैं तेरह ये मतलब डाला तो देखो यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ पे ये स्कूल आ गया, ठीक है। या अपना नाम भी लिख सकते हो स्कूल का। यहाँ पे आप नाम में आप देखना कि कहीं मतलब जैसे इसमें शॉर्ट नाम लिखा होता है, जैसे देखो ये है ना, ये ए एस बी एस लिखा है, इसका फुल फॉर्म है अमर शहीद भगत सिंह। तो शॉर्ट में नाम लिखा होता है, तो आप पूरा नाम लिखोगे तो शायद सर्च में भी ना आए, तो आप एक बार मतलब शॉर्ट में नाम लिखना, ठीक है। तो ए और space S space B space S, मतलब अमर शहीद भगत सिंह इंटर कॉलेज, ठीक है। अब देखो इसको, अब मान लो सर्च ये होकर ऑटोमेटिकली यहाँ पे देखो आ गया। और यहाँ पे क्या दिखा रहा है, देखो यहाँ कोने में आपको दिखा रहा है टू ऑफ थर्टी, यानी तेरह में से दो दूसरा। तो आप देखो इधर वाला ये दो यहाँ पे आइकॉन दिख रहा है, तो इधर वाले से बैक करोगे, उधर वाले से फॉरवर्ड। तो एक बार मैं बैक कर लेता हूँ, वन पे आता हूँ। तो ये देखो पहला नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, दूसरा नाम वहाँ, मतलब वही यहाँ पे दिखा रहा है कि तेरह जगहों पे ये आपने जो नाम सर्च किया है वो लिखा हुआ है। तो देखो यहाँ पे पहले जगह पे यहाँ लिखा हुआ है, दूसरे जगह पे यहाँ, तीसरे पे यहाँ, चौथे पे यहाँ, नीचे कहीं आओगे तो वो पाँचवें पे लिखा होगा कहीं नीचे। तो वो चलो हम लोग बारी बारी से देखते हैं। अब देखो यहाँ पे आपको कैसे देखना है, आप स्कूल का सर्च कर लिया अपना नाम तो कुछ इस प्रकार का आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे ये जो मेन कॉर्नर है, ये जो मेन लाइन है, मेन जो ये लाइन है ना, ठीक है, ये जो दस तीस लिखा है और इसके आगे ये लिखा है S B S inter college, ठीक है, इसमें सेंटर गया है, ठीक है, ये जो ये मेन लाइन है ये वाली, ठीक है, इसमें सेंटर गया है किन किन स्कूलों का, तो इन इन स्कूलों का। अब कहोगे कि ठीक है भैया, ये तो हमने अपना स्कूल सर्च किया और उसी में सेंटर आया है, तो ये तो किसी दूसरे के स्कूल के मतलब दूसरे स्कूल के लड़कों का आया होगा। तो बिल्कुल सही बात है, आपका स्कूल जो होगा उसमें अगर सेंटर आता है तो आपका मेन कॉर्नर में भी स्कूल रहेगा, और अगर सेंटर नहीं बना है आपका स्कूल तो इस मेन कॉर्नर में नहीं रहेगा, जो ये मेन लाइन है ना इसमें नहीं रहेगा। तो ये मैंने एक ऐसे स्कूल का नाम सर्च किया है जिसमें सेंटर आता भी है और जिसमें से सेंटर जाता भी है। तो देखो इसलिए ये मेन लाइन में है यहाँ पे, ठीक है, इसमें सेंटर आया हुआ है। और किस किस स्कूल का आया हुआ है, तो ये जितने भी स्कूल है ये नीचे आप देख सकते हो, ये सब इनका इनका, और नीचे ये हाई हाई लिखा है मतलब हाई स्कूल का, और यहाँ पे देखो ये नीचे लिखा है इंटर इंटर इंटर, यानी इधर जो है ये इंटर वाले स्कूलों का। अब देखो बहुत सारे लड़के बोलते हैं कि भैया ये B U M C R M ये सब क्या है, तो इसको छोड़ो, ये आपके मतलब का नहीं है, वो मतलब स्कूलों की कैटेगरी वो बांटी जाती है, वो बोर्ड का काम है, ठीक है, ये आपके समझने की चीज़ नहीं है। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे ये मेन लाइन में जो मैंने स्कूल का नाम सर्च किया ये है, और यहाँ पे देखो उसी का नाम यहाँ पे भी है, यहाँ पे देखो दिखा रहा है A S B S inter college Rasna Ballia. इसका मतलब क्या है कि मतलब इस स्कूल का सेंटर इस स्कूल में आया है। तो आप कहोगे कि भाई उसी स्कूल का उसी स्कूल में सेंटर, ये कैसे संभव है? तो है भाई, ये तो होम सेंटर हो गया जो लड़कियों के लिए होता है, ठीक है। इस स्कूल में सेंटर आया हुआ है ये A S B S inter college का, यानी A S B S inter college में सेंटर गया है A S B S inter college का है। इसका मतलब ये होम सेंटर होगा। देखो यहाँ पे चेक भी कर लो, यहाँ पे स्क्रॉल कर कर इधर आओगे, ठीक है, देखो इधर आओगे तो देखो यहाँ पे फर्स्ट में देखो यहाँ पे तीन सौ बयालीस और एफ लिखा है, मतलब फीमेल यानी लड़कियों का। तो लड़कियों का यहाँ पे लड़कियों, लड़कियों का आप जानते हो कि होम सेंटर होता है, तो समझ गए। अगर उसी स्कूल का उसी स्कूल में सेंटर मतलब वो होम सेंटर होगा, ठीक है। इधर आपका सब्जेक्ट भी लिखा होगा, चलो नहीं लिखा है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे अगला देखो, अगला क्या है, ये, ये स्कूल, ये देखो एस टी कर कर है, ठीक है, ये एक स्कूल है इंटर कॉलेज, ठीक है, परसिया रसना बलिया। इस स्कूल का सेंटर आया हुआ है इस स्कूल में, ठीक है, हाई स्कूल वालों का, हाई स्कूल का ये मतलब है। और उसी प्रकार अगर इंटर का आप देखना चाहते हो तो देखो यहाँ पे इंटर का है, जैसे इंटर का ये स्कूल है S B S inter college, देखो बलिया, मतलब एस बी एस है, और यहाँ पे भी आपका क्या है एस बी एस है, मतलब S A S B S में ही सेंटर गया है ए एस बी एस का। इसका मतलब क्या है कि ये होम सेंटर है। यहाँ पे देखो इधर देखोगे तो ये होम सेंटर होगा, मतलब लड़कियों का, अगर देखो यहाँ एक सौ सोलह लड़की है और फीमेल, मतलब ये होम सेंटर है, क्लियर। और दूसरा भी देख सकते हो A S B S inter college का सेंटर गया है कि इसमें, ये जो मेन लाइन में है S B S inter college में, इसका मतलब कि उसी स्कूल का उसी स्कूल में, मतलब यहाँ भी होम सेंटर होगा। देखो यहाँ पे देखो ये तीन सौ उन्नीस एफ लिखा है, मतलब फीमेल, और ऊपर वाली जो एक सौ सोलह फीमेल थी वो अदर देन साइंस थी, यानी साइंस से पढ़ने वाली नहीं थी। और यहाँ पे ये जो सेकंड है ये साइंस से पढ़ने वाली है, यहाँ पे आप सब्जेक्ट भी देख सकते हो, ठीक है। तो इतनी तो चीज़ें आप जान गए। अब देखो आगे यहाँ पे ये यहाँ पे अब हम लोग यहाँ पे आते हैं, ये वन ऑफ तेरह लिखा है, मतलब पहला नाम, तो पहला नाम यहाँ ए एस बी एस है। सेकंड पे क्लिक करोगे तो आपका दूसरा नाम, दूसरा नाम आपको दिखाई देगा, तो ये तो यहाँ पे ये वाला है, ठीक है। उसके बाद तीसरा नाम, तो ये चौथा नाम, आप जाते जाओ तो ये चौथा है, ठीक है, जो ये अलग रंग से हाईलाइट हो जा रहा है, इसको तो हमने देख लिया। अगला हम लोग आगे देखते हैं पांचवा, तो देखो ये क्या है, यहाँ देखो यहाँ पे भी ये पांचवा A S B S inter college Rasna, A S B S inter college Rasna, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मतलब इनका सेंटर गया है, यहाँ पे लड़के काफ़ी कंफ्यूज हो रहे थे कि first part science second part science, इसका मतलब क्या है, ठीक है। बहुत सारे लड़के कंफ्यूज हो रहे थे कि भैया इसका क्या मतलब है, तो देखो यहाँ पे इसका मतलब ये है कि A S B S inter college मतलब ये पढ़ने वाली लड़कियाँ हैं, ठीक है। फीमेल लिखा है ना यहाँ पे, नहीं मेल लिखा है, मतलब इन लड़कों का सेंटर गया है किस स्कूल में, देखो मेल लिखा है, एम एम मीन्स मेल, यानी लड़कों का किस स्कूल में सेंटर गया है भाई, तो ये देखो यहाँ पे देखो यहाँ पे ये मेन किस में है, तो इसमें गया है, इसमें ये देखो ये स्कूल है, यहाँ पे देखो ये वाला जो स्कूल है श्री अमरनाथ, इसमें गया है, ठीक है, क्लियर। अब देखो यहाँ पे लिखा है फर्स्ट सेकेंड, ये फर्स्ट और सेकंड क्या है, इसका मतलब काफ़ी सारे लड़के कंफ्यूज हो रहे थे कि ये फर्स्ट और ये सेकंड क्या है। तो देखो ये फर्स्ट सेकंड इसलिए लिखा है, ठीक है, ये I think जैसे लड़के बहुत ज़्यादा हो जाते हैं ना, तो मतलब उनको दो पार्टों में बांट दिया गया है यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। जैसे 169 ऊपर 169 नीचे, यानी दो पार्ट में बांटकर और वहाँ पे दो लिस्ट स्कूलों पे भेजी जाएगी, मतलब इस स्कूल से जो ये सेंटर जाएगा इस स्कूल में ना, ठीक है। यहाँ पे डिटेल्ड मतलब दो डिटेल भेज दी जाएंगी कि हाँ इतने इतने लड़के हैं, क्योंकि वहाँ मतलब सब बेंच की व्यवस्था उस प्रकार से लगाई जाएगी, ठीक है। आ, भाई ऐसे मतलब बहुत सारे लड़के होंगे एक ही स्कूल में और एक ही स्कूल में सेंटर चला जाएगा तो सभी लड़के आसपास ही बैठ जाएंगे एक ही स्कूल के, तो तो नकल होने का चांसेस रहेगा। तो इसलिए वो शायद पार्ट वन और पार्ट टू में कर दिया है, ताकि मतलब लड़कों की ऐसी सजावट कर दी जाए कि एक ही स्कूल के लड़के अलग अलग मतलब हो जाएं, ठीक है, जिससे नकल होने की संभावना कम हो जाए। बस यही है। क्लियर आपको समझ में आ गया। अब देखो इतना समझ गए। अब देखो आगे चलते हैं। अब देखो ये फाइव आप तेरह ऊपर लिखा है ना, फाइव आप तेरह मतलब पांचवा हमने क्लियर कर लिया। अब छः नंबर चलते हैं। ओके पाँच छः यहीं पे है। ओके सातवां यहाँ पे आ जाते हैं। देखो यहाँ पे लिखा है क्या, S B S inter college Rasna Ballia, ठीक है। और यहाँ आगे लिखा है इंटर, और इसका सेंटर फिर इसमें भी गया है। देखो एक ये स्कूल है इसमें गया है, ठीक है। अब ये क्या है भाई, इसको देख लेते हैं। अब देखो इधर ये भी लड़के हैं, एक सौ चार लड़के और मेल हैं, और other than other than science है, यानी ये साइंस से पढ़ने वाले नहीं है। अब कहोगे भाई कि वहाँ भी लड़कों का मतलब सेंटर गया था एक दूसरे स्कूल में और यहाँ भी एक दूसरे स्कूल में जा रहा है, इसका मतलब क्या भाई? इसका मतलब कि यहाँ पे इस स्कूल में जो मैंने सर्च किया है स्कूल अपना A S B S inter college, इसमें लड़कों की संख्या बहुत ज़्यादा है, ठीक है। लड़कों की संख्या क्या है, बहुत ज़्यादा है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे एक दूसरे स्कूल में भी सेंटर भेजा गया है, ठीक है। अगर आपके मतलब स्कूल में लड़कों की संख्या कम होगी, ठीक है, तो वो एक ही स्कूल में पूरा का पूरा सेंटर चला जाएगा, और अगर लड़कों की संख्या बहुत ज़्यादा है तो वो मतलब दो या तीन स्कूलों में सेंटर जाएगा। तो अब कहोगे कि तब तो हमें सेंटर लिस्ट डायरेक्ट मालूम नहीं चल पाएगा, तो बिल्कुल डायरेक्ट आपको मालूम नहीं चल पाएगा कि किस स्कूल में आपका एग्जैक्ट सेंटर गया है, ठीक है। जैसे यहाँ पे अब मालूम नहीं चल रहा है, क्योंकि अब देखो यहाँ पे बोल रहा है कि मतलब यहाँ पे जो इंटर वाले लड़के हैं और कितने लड़के हैं यहाँ पे दिखा रहा है कि एक सौ चार हैं, उनका सेंटर इस स्कूल में गया है, ये S N B I C जाम बलिया कर कर है। और अभी हमने ऊपर देखा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे इंटर के लड़के थे कुछ, यहाँ पे देखो ये जो पार्ट वन पार्ट टू कर कर था कि इनका सेंटर गया है किस स्कूल में, ठीक है। यहाँ पे देखो किस स्कूल में गया है भाई, कि ये श्री अमरनाथ आ, जो ये कॉलेज है इसमें गया है। तो इसका मतलब कि दो स्कूलों में सेंटर जा रहा है भाई इंटर वालों का, तो यहाँ इसका मतलब कि इन्हीं दोनों में से किसी एक में आपका सेंटर जाएगा, ये तो फिक्स है। लेकिन एक में अब यहाँ बता नहीं सकते भाई कि किस में आपका मतलब दोनों में से है, ये आपका एडमिट कार्ड आने के बाद ही मालूम चलेगा। अगर आपके स्कूलों में कम एडमिशन है तो आपका डायरेक्ट मालूम चल जाएगा, ठीक है, कि इस स्कूल में गया है। लेकिन ये जो मैं अभी एस बी एस जो स्कूल मैंने ये सर्च किया, एक ये गवर्नमेंटेड सरकारी स्कूल है, ठीक है, अंग्रेज़ों के ज़माने का स्कूल है, बहुत हम लोग के इलाके का फेमस स्कूल है। तो इसमें मतलब हज़ार हज़ार लड़कों का एडमिशन होता है, ठीक है। तो हज़ार लड़कों का सेंटर एक ही स्कूल में जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी, तो इसलिए यहाँ पे कई स्कूलों में सेंटर गया है, ठीक। तो ये सिक्स आप थर्टी मतलब उसके बाद आगे सर्च करते हैं। अब देखो ये S B S inter college आ, का सेंटर गया है किसमें, ये ये तो हमने देख ही लिया, आठवां देखते हैं। अब देखो यहाँ पे हाई स्कूल का है, ठीक है, यहाँ पे क्या है S B S inter college, और लिखे आगे लिखा है, देखो आगे देखो यहाँ पे हाई लिखा है, मतलब हाई स्कूल का सेंटर गया है। और ये मेन कॉर्नर में क्या है, ये किसान कर कर कोई स्कूल है उसमें सेंटर गया है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ देख सकते हो एक सौ पचास एम यानी लड़कों का, और ये फर्स्ट पार्ट है, ठीक है, फर्स्ट पार्ट में इतने लड़कों का गया है, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं, आगे एक बार और यहाँ पे आप सर्च करते हैं अगला, तो आगे देखो यहाँ पे आ गया, ठीक, ये फिर इंटर वालों का आ गया कि S B S inter college, S B S inter college, इनका सेंटर ये यदुनंदन इंटर कॉलेज में गया है। इसका मतलब कि भाई इंटर में बहुत सारा एडमिशन है, बहुत सारे लड़कों का, और उसका सेंटर ये कई स्कूलों में गया है। तो कई स्कूलों में जाने का मतलब यही है कि आपका मतलब फिक्स सेंटर मालूम नहीं चल पाएगा इस सेंटर लिस्ट में, ठीक है। उसके अलावा देखो आगे सर्च करते हैं, ये नौ आप तेरह हो गया, और उसके बाद अगला दसवां सर्च करते हैं। ओके, नौवां दसवां तो यहीं पे है, ग्यारहवां देखते हैं। ओके, ग्यारहवां यहाँ पे देखो हाई स्कूल का आ गया, लिखे लिखा है आगे हाई, मतलब हाई लिखा है, और S B S inter college यानी जो हम लोग का ये कॉलेज हमने सर्च किया था वो है, ठीक है। तो इसका सेंटर इस स्कूल में गया है, ये देखो ये ये जो है। अब हमने ऊपर देखा कि हाई स्कूल का सेंटर एक दूसरे स्कूल में गया था और यहाँ भी एक दूसरे स्कूल में जा रहा है, मतलब हाई स्कूल में भी लड़कों की संख्या मतलब ज़्यादा है, ये जो S B S inter college है इसमें, इसलिए दो स्कूलों में सेंटर जा रहा है। तो यहाँ इस मतलब ये जो कॉलेज है ना, इसका एग्जैक्ट क्लास टेंथ का भी हम लोग नहीं मालूम कर सकते कि किस किस स्कूल में सेंटर गया है। ये जो एक स्कूल है और एक ऊपर हमने जो स्कूल देखा उन्हीं दोनों में से किसी एक में जाएगा। फिक्स अब आपका कब मालूम चलेगा, जब आपका सेंटर लिस्ट आएगा तब, ठीक है।
आपको क्लियर हो गया सारी चीज़ें। अब देखो आगे ये ग्यारहवां था, उसके बाद ये बारहवां सर्च कर लेते हैं। अब देखो ये हाई स्कूलों वालों का सेंटर इसमें भी गया है। ये देखो एक ये कोई स्कूल है, ये तीसरा कोई फिर अलग सा ये स्कूल आ रहा है, ठीक है, राम जन्म ये कर कर, तो इसका मतलब कि तीन स्कूलों में गया हाई स्कूल वालों का सेंटर इस स्कूल का, ठीक है। और एक और सर्च कर लेते हैं, सर्च करने का ऑप्शन है, ठीक है। अब देखो ये हाई लिखा है और फिर यहाँ पे आपके स्कूल का नाम लिखा है और ये मेन कॉर्नर है सुनील कुमार इंटरमीडिएट कॉलेज, मतलब इसमें भी सेंटर गया है। मतलब ये जो स्कूल है ना, इसका सेंटर चार, मतलब चार स्कूलों में गया है। तो चार स्कूलों में गया है हाई स्कूल वालों का, तो यहाँ से फिक्स सेंटर आपका मालूम नहीं हो रहा है, ठीक है। अब चार, वो जो चार स्कूल दिखा रहा है ना, उन्हीं चार स्कूलों में से किसी न किसी एक स्कूल में आपका सेंटर होगा। अब कहोगे भैया मतलब तो ये सेंटर लिस्ट का मतलब क्या हम अपना एग्जैक्ट सेंटर नहीं जान पाए? तो एग्जैक्ट सेंटर आप देखना आपके स्कूल का हो सकता है मालूम चल जाए, चूँकि मैंने ये जो स्कूल सर्च किया है ना, इसमें बहुत सारे लड़कों का एडमिशन होता है, हज़ार हज़ार लड़कों का, हज़ार हाई स्कूल में हज़ार लड़कों का, डेढ़ हज़ार लड़कों का एडमिशन होता है, उसी प्रकार इंटर का होता है, ठीक है। तो इसलिए कई स्कूलों में सेंटर गया है, इसलिए एग्जैक्ट नहीं मालूम चल रहा है। आपका स्कूल सर्च करोगे तो हो सकता है आपके स्कूल में कम लड़के होंगे, तो एक ही स्कूल में आपका सेंटर चला गया हो तो आपका एग्जैक्ट मालूम चल जाएगा, ठीक है। तो ये रहा पूरा का पूरा देखने का तरीका। आशा करता हूँ कि आपका मतलब समझ में आ गया होगा सारी चीज़ें, ठीक है। हाँ, और यहाँ पे देखो काफ़ी सारे लड़के मतलब वो पार्ट वन और पार्ट टू बोल रहे थे, तो इधर कहीं अगर आपका पार्ट वन पार्ट टू लिखा है, ठीक है, तो दो पार्टों में सेंटर गया है और इसी स्कूल में, और कहीं दूसरे स्कूल के नीचे यहाँ पार्ट वन पार्ट टू लिखा है, मतलब उस स्कूल में सेंटर गया है, ठीक है, पार्ट वन पार्ट टू कर कर मतलब दो भागों में। क्लियर है पूरा पूरा। आशा करता हूँ आपका कोई भी डाउट नहीं रह गया होगा, ठीक है, इस वीडियो में। हालांकि थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है सेंटर लिस्ट देखना, मैं कहूँगा अगर आपको कहीं समझ नहीं आ रहा है तो सबसे अच्छा तरीका होगा कि आप अपने जो स्थानीय टीचर हैं आपके, उनसे आप पूछ लेना कि आ, सर हमें बता दो हम लोग का सेंटर कहाँ गया है, तो वो आपको बता देंगे, ठीक है। तो ये रहा पूरा का पूरा सेंटर लिस्ट पे वीडियो कि सेंटर लिस्ट अपना आप कैसे देख सकोगे। बाकी चलो मैं शुरू में आपको बोला था कि एक आपको सरप्राइज़ दिखाऊंगा, आपको एक सरप्राइज़ बताऊंगा, तो वो क्या सरप्राइज़ है देखो मैं आपको दिखाता हूँ। हमारी एक ऐप है, ठीक है, ये U P M S P study कर कर, ठीक है, आप इसको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। आप गूगल प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर लेना, डाउनलोड कर कर ओपन करोगे, ठीक है, तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आपको पूरा पूरा ये दिखाई देगा, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। बहुत ही शानदार एप्लीकेशन है, ठीक है। आ, आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, इसका लिंक इस वीडियो को मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। अब देखो यहाँ पे हमने, ठीक है, एक कोर्स लॉन्च किया हुआ है, ठीक है। देखो आवर कोर्सेज में जाओगे तो यहाँ लक्ष्य बैच यूपी बोर्ड के स्पेशल ट्वेल्थ का नहीं है, ठीक है, केवल टेंथ क्लास का है, ठीक है। यूपी बोर्ड स्पेशल लक्ष्य बैच कर कर ये नाम है इसका, ठीक है। इस पर आप क्लिक करोगे, ठीक है, तो यहाँ देखो इसमें क्या क्या चीज़ें आपको मिलेगी मैं आपको बताता हूँ एकदम अच्छे से। हालांकि इसका प्राइस है, प्राइस कितना है देखो, इसी बात पे आपको ध्यान देने की बात है। प्राइस इसकी दो सौ निन्यानवे रुपये है, ठीक है। अभी मैं घटाकर यहाँ दो सौ पचास कर दिया हूँ, दो सौ पचास रुपये आप पेमेंट करोगे तो आपको ये लक्ष्य बैच मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन एक दो दिन, एक दो दिन और वेट कर लो, आपका जो एक जनवरी आने वाला है ना, हैप्पी न्यू ईयर भाई, तो हैप्पी न्यू ईयर को, यानी न्यू ईयर में आपका मतलब और भी मैं कम कर दूंगा एक सौ निन्यानवे रुपये, ठीक है। तो आप एक सौ निन्यानवे रुपये पेमेंट कर देना। यहाँ पे आप ऑनलाइन डायरेक्ट पेमेंट भी कर सकते हो। यहाँ नीचे आपको पे नाउ का ऑप्शन आएगा, ठीक है, या फिर यहाँ पे आपको क्यू आर कोड दिख जाएगा। एक क्यू आर कोड पर पेमेंट कहीं से, दुकान से या कहीं मतलब किसी दोस्त से, भैया से, किसी से भी क्यू आर कोड पे पेमेंट कराकर, और यहीं पे नंबर दिख जाएगा आपको। अभी यहाँ पे मैं ख़रीद लिया हूँ, ये तो नहीं दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे आप नहीं खरीदोगे तो सब दिखाई देगा। तो क्यू आर कोड पे पेमेंट कराकर, ठीक है, आप भेज दोगे, उसका स्क्रीनशॉट मेरा यहीं पे नंबर दिखेगा, नंबर पे तो आपको इस बैच में ऐड कर दिया जाएगा, ठीक। अब बैच में आपको क्या-क्या मिलेगा, ठीक है, बहुत सारा मैं देखा हूँ, बहुत सारे लोग कोर्स आ, मतलब सेल करते हैं, लेकिन इस तरह आपको अंदर जाकर कोई नहीं दिखाएगा। देखो मैं अंदर आपको जाकर दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो खरीद लोगे तो यहाँ पे आपका ये मतलब यहाँ से बैच हट जाएगा, जो दो सौ पचास रुपये दिखाई देगा वो हट जाएगा। अब देखो यहाँ पे क्लिक करोगे तो देखो इसमें अब आपके सब्जेक्ट आ जाएंगे, जैसे Hindi, English, math, science, social science, और जल्दी इसमें मैं आर्ट का और संस्कृत का भी चीज़ें ऐड करने वाला हूँ। तो इसमें आपको क्या मिलेगा, इसमें आपको आपका जो प्रीवियस ईयर पेपर है 2023 का, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप अपने बोर्ड एग्जाम में अच्छा मार्क लाना चाहते हो तो आपको अपना प्रीवियस ईयर सॉल्व करना ही पड़ेगा। जो 2023 में आया था पेपर उसको पूरा का पूरा सॉल्व करना ही पड़ेगा। देखो पूरे यूपी में सात सात सेट के पेपर आते हैं, जैसे हिंदी के सात सेट हो गए, मैथ के सात सेट। तो 2023 में जो पेपर हुआ था ना उसमें हिंदी के सात सेटों का पेपर हुआ था पूरे यूपी में। तो करता क्या है कि अगले साल कि इधर उधर थोड़ा सा मतलब कोड मतलब जो मतलब दूसरे ज़िले में आया था उसको दूसरे ज़िले में कर देता है और उसमें कुछ नए क्वेश्चन ऐड कर कर और एक नया पेपर बना देते हैं, सब यही किया जाता है। तो आप अगर पिछले साल का सातों सातों सेट का हर एक सब्जेक्ट का सॉल्व कर लेते हो तो उसी में से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन लगभग साठ से सत्तर परसेंट आपके फंस जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा बोर्ड ने मॉडल पेपर जारी किया है वो सॉल्व कर लो तो आपका काम मतलब हो गया भाई, अस्सी परसेंट आसानी से आ जाएगा। तो उन्हीं सब चीज़ों का इसमें आपको सॉल्यूशन मिलेगा। जैसे आपको मान लो हिंदी पढ़ना है तो देखो ये हिंदी में गए, अब देखो हिंदी में आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएगा यहाँ पे, और ये मॉडल पेपर, ये मॉडल पेपर ये बोर्ड ने ऑफिशियल जो जारी किया है उसका यहाँ पे सॉल्यूशन है। तो मान लो आपको प्रीवियस ईयर पेपर पढ़ना है तो प्रीवियस ईयर पेपर पे गए। अब देखो यहाँ पे तीन चीज़ें मिल जाएंगी आपको, वीडियो, पीडीएफ और मॉक टेस्ट। तो वीडियो से बहुत ज़्यादा मतलब नहीं होता है, यहाँ पे एक ही वीडियो मैंने ऐड किया है, इसी तरह सातों सेटों का वीडियो ऐड कर दूंगा, ठीक है। आपको एग्जाम टाइम में पीडीएफ की जरूरत पड़ेगी तो देखो यहाँ पे पीडीएफ वाले सेक्शन में आप जाओगे और यहाँ चार कोडों का जो आपका 2023 में पेपर हुआ था उसके चार कोडों का D A, D B, D C, D D और आगे इसी तरह डी ई आ कर कर मैं डी जी तक, यानी सात सेटों का यहाँ पे ऐड कर दूंगा, ठीक है। अभी चार सात चार सेटों का ऐड किया हूँ। तो यहाँ पे देखो मान लो आप पढ़ना चाहते हो, जैसे डी डी ए वाला कोड है तो इसको आप पढ़ना चाहते हो तो इसको देखो मैंने ओपन किया और आप लोग देख सकते हो ये एकदम मतलब एच डी क्वालिटी में आप देख सकते हो, कितना भी जूम करोगे ये फटेगा नहीं, देख सकते हो एकदम फुल्ली एकदम ये एच डी क्वालिटी में है, ठीक है। और देखो इसमें बहुत सारा आप जानते हो कि प्रश्न आपका हट चुका है, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है नोटिफिकेशन कर दिया है, एक नोटिफिकेशन टाइप का कि स्टार मार्क वाला प्रश्न हट चुका है। यहाँ पे जो भी स्टार मार्क वाला प्रश्न है, जैसे देखो यहाँ पे आपका प्रत्यय हट चुका है तो यहाँ पे देखो ये इसके आगे स्टार मार्क है। यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें मतलब यूट्यूब पे ना लोग बहुत मतलब बता देना कि भाई ये भी आएगा। यहाँ पे देखो ये चीज़ें हट चुका है आपका, ये जैसे शब्द रूप पठ धातु यानी धातु रूप हट चुका है, हिंदी में आपका संधि नहीं आएगी, ये हट चुका है। तो सबको जो हट चुका है उसको मैंने स्टार मार्क कर दिया है और ऐसे ही हर एक सब्जेक्ट में कर रखा है। अब देखो यहाँ केवल आपको पेपर नहीं मिलेगा, ये तो आपका पेपर है, यहाँ पे छः सात और आठवें पेज तक आपका हो सकता है पेपर होगा आठवें तक। अब पेपर के बाद यहाँ पे देखो पूरा डिटेल्ड में यहाँ पे सॉल्यूशन भी है। देखो ये एम सी क्यू का पूरा पूरा ये आंसर है। उसके बाद देखो यहाँ पे अच्छे से ये संदर्भ व्याख्या किया गया है, जैसे खंड अ के खंड अ के बाद खंड सॉरी खंड क के अंतर्गत खंड क के बाद खंड, माफ़ करना यार, खंड क के बाद जो खंड ख के अंतर्गत आपका सब्जेक्टिव प्रश्न आता है उसका देखो अच्छे से जैसे ये संदर्भ लिखा जाता है कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के भारतीय संस्कृति नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। इस तरह से ये पूरा पूरा देखो हर एक सब्जेक्ट में आपको ऐसे ही मतलब अच्छे से देखो ये जीवन परिचय लिखा गया अच्छे से, ठीक है, एकदम आपको ऐसे ही मिलेगा पूरा पूरा ये नोट्स, ठीक है। जैसे मैं आपको साइंस में चल कर दिखाता हूँ, यहाँ बैक करता हूँ और साइंस में आपको चल कर दिखाता हूँ। जैसे ये आपका साइंस आ गया, ठीक है, इसमें मैं प्रीवियस ईयर में जाता हूँ, ठीक है, यहाँ पीडीएफ में जाता हूँ और यहाँ पे देखो ये ईजे वाला कोड मैं खोलता हूँ, ठीक है, यहाँ पे डाउनलोड का भी ऑप्शन दिया गया है, आप डाउनलोड भी कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो ये देखो ये पूरा का पूरा पेपर है, कितना भी जूम करोगे आपका फटेगा नहीं, ठीक है। अब देखो पेपर ये सातवें आठवें पेज तक आपका हो गया। उसके बाद देखो यहाँ तक आपका पेपर हो गया और उसके बाद देखो ये पूरा का पूरा सॉल्यूशन है। यहाँ पे सबसे पहले ये एमसीक्यू का सॉल्यूशन है, ठीक है, और यहाँ पे ये देख सकते हो ये फिगर आपका, मैं अच्छे से ये फिगर बनाकर भी ऐड किया हूँ, सारी चीज़ें आप लोग देख सकते हो। ये सॉल्यूशन ये देखो पूरा पूरा ये I P S C नाम वाला सब चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको इतनी चीज़ें, ये देखो अंतर आ, आ, जो ऑक्सी श्वसन और अनाक्सी श्वसन है उसमें अंतर लिखा गया है, ये लसिका और रुधिर में अंतर लिखा गया है। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे ऐसे ये देख सकते हो कितने अच्छे से क्वेश्चन जो है ना उनका आंसर यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है अच्छे से ये फिगर को लगाकर। और कितना भी इसको क्वालिटी ये है कि जूम करो आपको फटेगा नहीं, क्योंकि अच्छे से ये लिखा गया है, कहीं से कॉपी वॉपी नहीं किया गया, मैंने एक एक ये लिखा है। तो इतनी चीज़ें दूंगा आपको सातों सातों सेटों का सॉल्यूशन। अभी तो मैं मतलब एक दो चीज़ों का यहाँ पे जैसे दो का ऐड किया हूँ, अभी मतलब पाँच का ऐड करना है वो मैं ऐड कर दूंगा, अभी जल्द ऐड हो जाएगा आपका। तो इसी प्रकार आपको पूरा का पूरा इस हाँ, बैच में आपको सॉल्यूशन मिलेगा प्रीवियस ईयर पेपर का, प्रीवियस ईयर पेपर नहीं, उसके अलावा आपका जो बोर्ड द्वारा जारी मॉडल पेपर है उसका सॉल्यूशन, और यहाँ अपने तरफ से मैं मॉडल पेपर बनाऊँगा उसका भी सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको सबसे अच्छी बात कि साइड में टेस्ट भी मिलेगा, मतलब यहाँ यहाँ पर देखो।
वीडियो भी मिल गया, पीडीएफ आप पढ़े, आपको नहीं समझ में आ रहा है तो वीडियो वहाँ पे जाकर देख लो। और यहाँ पे मॉक टेस्ट भी मिलेगा, जैसे यहाँ पे देखो आपका सात सेट होगा तो सातों सेट होगा। जैसे डीए वाला सेट है तो देखो ये डीए वाला सेट का यहाँ पे मॉक टेस्ट मैंने ऐड कर रखा है, यहाँ पे आप जाकर यहाँ पे मॉक टेस्ट भी आप देख सकते, हाँ दे सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो। मान लो इसके ये फर्स्ट सही ऑप्शन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे देखो आपका नेक्स्ट लिखा है तो नेक्स्ट पे क्लिक कर दो और फिर अगला क्वेश्चन दो, इसका दो और फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर दो। इसी तरह देकर टेस्ट और अंत में आप सबमिट कर सकते हो टेस्ट और देख सकते हो अपनी रैंक की आपकी रैंक कितनी आई है, ठीक है, कितने बच्चों ने एग्जाम दिया उसमें से कितनी आपकी रैंक आई है, ठीक है। और अंत में आपको सॉल्यूशन भी इसका पूरा का पूरा टेस्ट का दिया हुआ है। तो ये हम लोग का पूरा पूरा लक्ष्य बैच हुआ, उसके बारे में पूरी डिटेल हुई। तो आप ये लक्ष्य बैच ज्वाइन कर सकते हो मात्र दो सौ पचास रुपये में। और अभी आपको हैप्पी न्यू ईयर ऑफर आ रहा है, ठीक है, तो आपको मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में ये लक्ष्य बैच मिल जाएगा। आसानी से इसको पढ़कर आप अपने बोर्ड एग्जाम में अस्सी परसेंट मार्क ला सकते हो। तो अगर आप पढ़ने पढ़ने वाले स्टूडेंट हो तो आप ये बैच तो मैं जानता हूँ ज्वाइन करोगे ही करोगे। और अगर आप थोड़ा न पढ़ने वाले स्टूडेंट भी हो तो आप ये बैच ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि आपको अपने एग्जाम में अगर पास होना है तो, ठीक है। तो चलो ये रहा पूरा पूरा हम लोग का लक्ष्य बैच के बारे में पूरी की पूरी डिटेल, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो सबमिट कर कर देखो यहाँ पे पूरी चीज़ें दी गई हैं, ठीक है। चलो तो आ, आ बस आशा करता हूँ कोई डाउट नहीं रह गया होगा। अगर कोई भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट कर देना, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। चलो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.